बीवी के बड़े शौक। राकेश काफी सिंपल और सीधा लड़का था, लेकिन उसकी बीवी वनीता <laughs> उसके तो शौक ही निराले थे। सुनो ना राकेश, पिज्जा खाते वक्त एक फोटो लेते हैं। हम्म, और ये टैग कर दिया उन सहेलियों को जो मुझसे जलती हैं। <laughs> दोनों पिज्जा खाकर घर आते हैं, जहां राकेश कहता है,
वनीता यार, दो रोटी बना दो ना, मेरा ये फालतू की चीजों से पेट नहीं भरता।
ओ, मैं बहुत थक गई हूँ, खुद ही बना लो ना। हाय रे मेरी कमर।
ये क्या बात होती है वनीता, मैं भी तो ऑफिस से थक कर आया था, लेकिन तुम्हारे बोलने पर मैं तुम्हें पिज्जा हट लेकर गया ना।
अरे यार, तुम तो हर बात पर शुरू हो जाती हो। अरे भूख लगी है तो ब्रेड खा लो ना। वनीता राकेश के लिए बिना खाना बनाए सो जाती है।
कहाँ फंस गया, इससे तो मेरी बिल्कुल परवाह नहीं है।
अगले दिन वनीता की फोटो उसकी सहेलियां देखती हैं और फोन करती है। यार वनीता कितनी लकी है यार, तेरा पति ऑफिस के बाद तुझे घुमाने ले जाता है, पिज्जा खिलाता है, और वाह यार तेरे कपड़े तो अमेजिंग लग रहे हैं। <laughs> हाँ यार, हम तो हर वक्त पार्टी मोड में ही रहते हैं। <laughs> हाँ यार, मैं तो कितना भी बाहर खा लूं, इनको घर आकर घर का ही खाना चाहिए होता है। मैं तो यही सोचकर कहीं नहीं जाती कि घर में आकर खाना बनाना है तो घर में ही खा लो, अरे क्यों बाहर जाना। हाँ ये भी सही है। अच्छा चल मैं फोन रख रही हूँ, फिर बात करती हूँ। वनीता फोन रख देती है। चलो यार आज मूवी की टिकट करवा लेती हूँ, कल पिज्जा आज मूवी, देखने वालों को तो आग लग जाएगी, आग। <laughs> जब राकेश घर आता है,
वनीता बहुत थक गया हूँ, कल ऑफिस वक्त पर पहुंचना है।
अरे कैसी बात कर रहे हो यार, मैंने मूवी टिकट बुक की है, चलो मूवी देखने चलते हैं, रात एक बजे तक आ भी जाएंगे।
अरे यार तुम सोच भी कैसे सकती हो, आज वीकेंड भी नहीं है, कल मेरा ऑफिस है।
ओफो, मेरे भाई को देखो, सारा सारा दिन बाहर मार्केटिंग का काम करता है, लेकिन भाभी के सामने जरा सा मुंह नहीं बनाता।
देखो यार, हम दोनों के काम में अंतर है। वैसे भी वनीता मुझे अच्छा नहीं लगता जो बार बार तुम इस तरह से करती हो। मैं अलग हूं, किसी से कंपेयर मत किया करो मुझे, समझी?
एक दिन, ओहो ये पूजा कहाँ गई है, बड़ी फोटो लगा रखी है इसने, फोन करके पूछती हूँ।
अरे पूजा, इंस्टा में फोटो तो बड़ी जोरदार डाली है, कहाँ गई थी? पूजा जो वनीता की तरह ही दिखावे में विश्वास रखती है, वो कहती है, <laughs> हम ना गोवा गए थे, वहाँ डब्ल्यू होटल में रुके थे, एक दिन का एक लाख रुपया लगता है। हाँ अच्छा, अरे यार तेरी जींस भी बहुत अच्छी लग रही थी, बस फटी थी थोड़ी सी। <laughs> ओहो वनीता, तुम तो थोड़ा फैशन अपडेट रहा करो। आजकल तो फटी जीन्स का ही फैशन है, जितनी जीन्स फटी होगी उतनी ही महंगी होगी, रैग बोलते हैं इसे। <laughs> खैर चलो यार, मैं ना जरा क्लब जा रही हूँ, मेरे पति पीछे लगे हैं कि चलो चलो। <laughs> वनीता फोन रखती है। हाँ, शौफ की दुकान, जैसे जानती नहीं हूँ मैं, जो दिखता है वो होता नहीं। अब मेरे पति को ही देख लो। वैसे ये रही मेरी जींस, मैं भी थोड़ा कैंची से काट देती हूँ, घर पर पहनकर देखती हूँ, ठीक लगे तो ठीक, वरना कपड़े वाले को देकर बर्तन ले लूंगी। <laughs> तभी राकेश ऑफिस से थका आता है।
ओहो, ये क्या पहना है वनीता? जाओ जाकर कपड़े बदलो।
ये फैशन है राकेश, जींस जितनी फटी उतनी महंगी।
अब किसका सोशल साइट देख लिया तुमने जो नकल पर उतर आई?
वो मेरी दोस्त है ना जो मुंबई में रहती है, पूजा, उसका।
अरे वो मुंबई में रहती है, तुम इलाहाबाद में रहती हो, फर्क है ना वनीता। जाओ जाकर कपड़े बदल लो।
अरे पता नहीं तुम खुद को क्या समझते हो यार, फैशनेबल कपड़े अभी पहन लूं, कल को तो बूढ़ी हो जाऊंगी, तब थोड़ी ना अच्छे लगेंगे ये सब कपड़े। देखो राकेश, हम दोनों को एक दूसरे को समझना होगा।
हाँ लेकिन वनीता, घर में कायदे के कपड़े तो पहना करो।
हाँ हाँ ठीक है। अच्छा मैं ये बोल रही थी कि मेरे कॉलेज के दोस्तों ने कल पार्टी रखी है, तो शाम को जल्दी घर आ जाना।
ठीक है।
अगली शाम पार्टी में वनीता सूट पहनकर आती है।
बहुत अच्छी लग रही हो वनीता।
लेकिन तभी वनीता के कॉलेज का दोस्त देवेश आ जाता है।
हाय ब्यूटीफुल, कितनी अच्छी लगती थी तुम कॉलेज में, कहाँ शादी के बाद पूरी आंटी लगने लगी हो। हेलो हाय, मैं हूँ आंटी का पति, तुम कौन? वो हाय हाय, हम सब एक ही क्लास में पढ़ते थे। ओह ओके, तो अब तुम्हें वनीता आंटी लगने लगी है, क्यों? वैसे आपकी बीवी कहाँ है, मैं भी तो देखूं। अब वो एक्चुअली ना वो घर पर रहती है।
राकेश मुस्कुराकर वहां से चला जाता है। लेकिन वनीता सबके साथ बातें करते करते फिर देवेश से ही बातें करने लगती है, जो राकेश को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। घर आकर, ये मैंने कर दी सारी फोटो पोस्ट। <laughs> पता है यहाँ के रिश्तेदार तो फोटो देखकर जल जाएंगे। लड़की लड़कियां सभी है पूरे ग्रुप में।
वनीता, मुझे तुम्हारा यूं कॉलेज के लड़कों से बात करना अच्छा नहीं लगा। ऐसा नहीं है कि पुराने ख्यालात का हूं मैं, लेकिन वो लड़का तुम्हें भड़का रहा था।
अरे क्या गलत बोल रहा था, सही तो कह रहा था कि शादी के बाद मैं पूरी आंटी लगने लगी हूँ।
अरे तो एक्सरसाइज करो, खाने में कंट्रोल करो और स्लिम हो। कोई सूट पहनकर आंटी नहीं बन जाता।
हाँ हाँ, अब तो मेरे खाने पर भी तुम्हारी नजर रहती है। अरे मेरे तो भाग्य ही खराब थे जो तुमसे शादी हुई मेरी।
यही तो गलती है तुम्हारी, हर बात पर शादी को कोसने लगती हो। जरा सोचो, खुले विचार कहाँ होते हैं जहां वैसी परवरिश होती है। हम लोग सिंपल घरों के लड़के हैं, सिंपल लड़की के साथ ही एडजस्ट कर सकते हैं।
क्या मतलब है तुम्हारा? सिंपल नहीं हूं मैं। तभी वनीता के मोबाइल में मैसेज आता है। वाह यार, तू और तेरे पति के बीच कितना प्यार है, साफ दिख रहा है यार। कितना समझते हो तुम दोनों एक दूसरे को। Made for each other, love you. हाँ, अब ये मैसेज किसी मजाक से कम नहीं है। बड़ा प्यार है। अरे ये सब तो दिखावा है बस। तभी डोरबेल बजती है और वनीता की छोटी बहन अपने पति के साथ आती है।
अरे वाह साली साहिबा, क्या बात है, साड़ी भी पहन दी है आप। <laughs>
अरे जीजू, मैं अब पहनने लगी हूँ, इनको मेरे ऊपर साड़ी ही अच्छी लगती है। पता है जीजू, अब तो मुझे इंडियन वेयर बहुत अच्छा लगता है। वैसे भी जो इनकी पसंद वो मेरी पसंद।
अच्छा जी, क्या बात है, तभी तेरी कोई पिक सोशल मीडिया में नहीं है, क्योंकि साड़ी में थोड़ी ना आंटी जी बनकर तू फोटो डालेगी।
अरे नहीं नहीं दीदी, वो बात नहीं है, वक्त ही नहीं मिलता। जहाँ भी हम जाते हैं उस जगह को देखने में मस्त हो जाते हैं, तो फोटो डालने की सोचते भी नहीं है। लेकिन हाँ, हम दोनों एक दूसरे का साथ बहुत एंजॉय करते हैं, क्यों? वनीता उन दोनों को देखकर सोचती है कि कैसे वो दोनों एक दूसरे के साथ खुश हैं। अब अच्छा तुम लोग बैठो, मैं खाने के लिए कुछ बनाकर लाती हूँ। दीदी, मैं भी चलती हूँ किचन में आपकी मदद के लिए।
तू और तेरा पति कितने खुश हैं यार, लेकिन क्या फायदा, लोगों को तो पता ही नहीं है कि तुम लोग लाइफ को इतना एंजॉय करते हो। अरे कोई तो फोटो डाला कर सोशल साइट पर।
दीदी, हम खुश हैं तो एक दूसरे के लिए है ना, कि किसी को दिखाने के लिए। मैं तो आपको भी कहूंगी कि झूठा दिखावा करने से अच्छा है कि आप जीजू को खुश रखो, उनको समझो जैसे वो आपको समझते हैं। कौन सा जिंदगी हम दूसरों के लिए जीते हैं दीदी।
वनीता को बहन की बात समझ में आ जाती है और फिर वो और राकेश सच में लाइफ एंजॉय करने लगते हैं, लेकिन खुद के लिए, ना कि किसी को दिखाने के लिए।